कपड़े धोने वाली बभू जाए अपने घर में ही करेगा फिर चाहे घर के कपड़े दोने हो या पुले गाओं की वो दिन भी आ जाता है जब वीभा को देखने लड़के वाले आ जाती है लड़की मुझे अच्छी लगी होने वाली सास कहती है बेटी अगर कुछ पूछना है तो पूछ लो वैसी तो हमारी लड़की बहुत ही शर्मिली है जो वो बोल दो वो मान लेती है इसे क्या पूछना होगा अरे कैसी बात करी हो माँ मुझे इन लोगों की घर रहना है सवाल तो कही है पूछ लो ना क्या पूछना है आप लोगों की घर कपड़ी कौन दोता है सास का मूँ बन जाता है तेखो अगर तुम ये कहना चाहती हो कि तुम्हें कपड़े दोने नहीं आते तो सुन लो कपड़े मैं ही दोती हूँ लेकिन तुम्हारे आज आने के बाद मैं रुमाल तक नहीं दोंगी अर अचो परायना भागेवान बहु बेचारी घर आई नहीं उसे डराना शुरू कर दिया वो क्या है ना बिटया अभी तक तो ये कल्लू की मा ही दोती थी लेकिन अब तुम्हारे पापा तो दहज में वाशिंग मशीन देंगे ही तब ही वीबा की मा बोल पड़ती है सवाल भी पूछा तो क्या ऐसे भाई सहाब मशीन की तो फिर भी कपड़े धोने की कापिसिटी होती है मतलब जो बिटया दे रहे ना वीबा इसी कपड़े धोने का बहुत शौक है ये आप लोगों की क्या आस पडोस गाउ महली सब की कपड़े धो दे और उफ तक ना करे बाहर देखा नहीं आप ले कितने कपड़े सूख रहे हैं सब हमारी बिटया नहीं तो धोए है बस भी करो ना मा शर मारी इतनी तारीव सुनकर और तो और एक दाग निकाल कर निखाओ तो मान जाओ हाँ अच्छा अच्छा माफ करना बेटा मैने गलत समझा हमें तो रिष्टा बहुत पसंद है और ऐसे जड़ जाता है रिष्टा कपड़े धोने का शौक रखने वाली विभा का उसकी शादी हो जाती है कोईला फैक्टरी में काम करने वाले कल्लो के साथ शादी के बाद अचानक विभा जिल्दाती हुई सास के पास आती है सास मा अरे सास मा कहा है आप यह तो दोखा है, दोखा दिया आप लोगोंने मुझे, इसे सुसूर के चक्कर के बारे में पता चल गया, तो उसमें तुझे क्यों धोखा मिला है, अरे नल में पानी नहीं आता, कपड़े कैसे कब दोलेंगे, अचा अचा तुपानी नहीं आ रहा है, उसकी बात कर रही है, कुछ नहीं, अचा तेरी मा ने कहा था कि कपड़े दोने का शॉक है, तुझे याद आया मुझे, शॉक शॉक बोलकर कपड़े दोने वाले मेरे जुनोन को कम ना किसा सुमा, कपड़ा दोना मेरा गुरूर है, तभी पती भी वहां आ जाता है, अभी अभी मैंने इसे सनी द तंकी में पानी जाता है, फिर सारा दिन धोना ना, किसने मना किया, अरे कैसे बात कर रही है, दो सो लिटर की टंकी में कितने कपड़े दोलूगे मैं, सुबह ही उचाओंगे मैं, अब क्या था, विबा सुबह चार से लेकर रात के बारा बज़े तक कपड़े ही दोती रहत है, और बेटा सुपर्वाइजर है कोईला फैक्टरी में, दोबन समझ रखा है हमें, हाई रे कल्लू की अमा माफ कर दो, पुत महले में यही सब बत्या रहे थे, कि तुमने बहु को कपड़ा दुलवाने की काम में लगा दिया है, सास को पड़ोसन की बात सुनकर गुसा आ सास पड़ोस वाले बोल रहे हैं, कि हम बहु से कपड़े दुलवा दुलवा कर उसे कपड़ा धोने वाली बना दिया है, अरे छोड़ो ना माजी, किन लोगों की बातों में आती हो, आस पास के लोगों का तो काम ही होता है, कि वो किसी तरह सास बहु को लड़ा दे, बहु स तुम खुद को तो अफसर की बीवी बताती हो, और ऐसे सिंपल सी प्लेन साड़ी पहन कर घूमती हो। सिंपल और प्लेन नहीं है ये साड़ी। तो क्या सोने के धागे से फूल बने हैं। कुची भी सासू मा, कुची भी। हाँ बने थे इस साड़ी में सोने के धागे से फूल, मेरे पती लेकर आये थे मदरा से, स्पेशली मेरे लिए तससार की ताहे भाई सहाब इस बिखारन के लिए भी सेम टू सेम साड़ी लेकर आये होंगे, तससार की सास उस वक्त कुछ नहीं कहती, लेकिन बहु के साथ घर आती है और अलमारी से अल्बम निकाल कर लाती है ये साड़ी देख रही है, ये वही साड़ी है जिसे मैंने अभी पैना था, इस साड़ी में ये जो चमकदार फूल दिख रहे हैं न, ये सोने के धागों से काड़े गए हैं, लेकिन तू, लोकल वाशिंग मशीन, ब्रच से घिस-घिस कर सारे फूलों को निकाल कर साड़ी कर दी, मुझे माफ कर दीजी सासुमा, और तो और, जब मैंने तुझे तेरी गलती के लिए कुछ नहीं कहा, लेकिन तू ने तो सब के सामने मेरा मजाख ही बना दिया, क्यों? बहु को समझ में आ जाता है कि अब से उसका कपड़ी धोना बंद! झाल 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 झाल